Hey guys, welcome back to my YouTube channel vianet health. दोस्तों, हर शादीशुदा भारतीय महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए karva chauth का व्रत रखती हैं। ये व्रत सूर्योदय के साथ शुरू होता है और चांद निकलने के बाद ही खोला जाता है। ऐसे में इतने लंबे समय तक भूखे और प्यासे रहने से आपकी सेहत पर भी असर पड़ सकता है। इसलिए ऐसे कठिन उपवास करने से आपके शरीर को पहले से ही तैयारी कर लेनी चाहिए। अगर इस साल आपका पहला karva chauth है तो जानिए व्रत रखने से पहले आपको किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए। और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बने इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उस वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और आप उस वीडियो का फायदा उठा सकें। तो चलिए जानते हैं। नंबर एक, रात में खाएं हल्का खाना। दोस्तों, karva chauth से एक रात पहले डिनर हल्का और हेल्दी करें। आप चाहें तो दलिया या फिर मूंग दाल की खिचड़ी खा सकती हैं। इसके अलावा रात को सोने से पहले आप दूध या दही के साथ मेवे जरूर खाइए। इससे आपका व्रत का दिन अच्छे से गुजरेगा। नंबर दो, sargi में खाएं पौष्टिक आहार। दोस्तों, सुबह सूर्योदय से पहले होने वाली sargi में हर तरह के पौष्टिक चीजों को शामिल जरूर करें। आप गेहूं और मल्टीग्रेन से बनी चीजें भी खा सकते हैं। इससे आपका पेट भी भरा रहेगा और आपका karva chauth का दिन भी बेहद अच्छी से निकल जाएगा। नंबर तीन, दूध से बनी चीजें खाएं। दोस्तों, sargi में घर का बना हुआ दही और पनीर का सेवन जरूर करें। ये दोनों चीजें पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखती हैं और ये प्रोटीन से भी भरपूर होती हैं, जिसकी मदद से आप खुद को हेल्दी भी रख सकती हैं। नंबर चार, मीठे पर रखें काबू। दोस्तों, मीठी चीजें खाने से आपको इंस्टेंट एनर्जी तो मिल जाती है, लेकिन इससे भूख और प्यास भी ज्यादा लगने लगती है। इसलिए karva chauth की सुबह खाने के समय आप अपने मीठे चीजों पर काबू जरूर रखें। नंबर पाँच, फल और मेवे खाएं। दोस्तों, व्रत की सुबह बादाम, अखरोट, काजू किशमिश जरूर खाएं। ये आपको पूरा दिन एनर्जी से भरपूर रखेंगे। दिन भर प्यास पर काबू पाने के लिए आप सेब और दूसरे फलों का भी सेवन कर सकते हैं और साथ ही साथ आप sargi में नारियल पानी को भी शामिल जरूर करें। इससे शरीर पूरे दिन हाइड्रेट रहेगा। नंबर छः, खुद को रखें बिजी। दोस्तों, व्रत के दिन खाने और पानी की तरफ ज़्यादा ध्यान जाता है, इसलिए खुद को किसी ना किसी काम में बिजी रखें। घर में भारी भरकम काम ना करें, क्योंकि आप भारी काम करेंगी तो आपको प्यास और भूख लगेगी, तो आप ये काम ना करें। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.